Hello and good morning students, welcome to GRS Technical. तो कैसे हो आप सब? आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को chemistry class twelfth chapter number two solution का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाली हूँ, जो कि बोर्ड्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर बजाइएगा। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, differentiate between homogeneous and heterogeneous mixture. तो ये जब भी आपसे डिफरेंस बिटवीन का क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको बिल्कुल प्रॉपर मैनर में जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है उसी तरीके से लिखना है। कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या करते हैं कि होमोजीनियस मिक्सचर है तो इधर इसके बारे में लिख देंगे, फिर नीचे में हेट्रोजीनियस के बारे में इधर से लिख देंगे, जो कि रॉन्ग पैटर्न होता है। सीबीएसई में ऐसा नहीं लिखते हैं, ठीक है। अभी पहला होमोजीनियस का पॉइंट है हमारे यहाँ पे, it has a uniform composition, यानी कि जो होमोजीनियस मिक्सचर होता है उसका जो कंपोजिशन होता है वो यूनिफॉर्म होता है। वहीं अगर हम यहाँ पे देखें हेट्रोजीनियस मिक्सचर में तो it has a non uniform composition, यानी कि उसका जो कंपोजिशन होता है हेट्रोजीनियस का वो नॉन यूनिफॉर्म होता है, ठीक है, मतलब कि अपोजिट होता है डायरेक्टली होमोजीनियस से, ठीक है। यहाँ पे लिखा है यूनिफॉर्म कंपोजिशन, ये होता है non uniform composition. Next point है एक होमोजीनियस का हमारा, it has only one phase, यानी कि जो हमारा होमोजीनियस मिक्सचर होता है उसका केवल एक ही फेज होता है। हेट्रोजीनियस का दो या फिर दो से ज़्यादा फेज हम लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। थर्ड पॉइंट है होमोजीनियस का, it can't be separated out physically, यानी कि जो होमोजीनियस मिक्सचर जो होता है उसको सेपरेटेड नहीं किया जा सा-, किया जा सकता है, यानी कि अलग नहीं किया जा सकता है फिजिकली। लेकिन हेट्रोजीनियस जो मिक्सचर होता है उसको आप सेपरेट कर सकते हो फिजिकली, ठीक है। होमो मतलब होता है सेम, ठीक है। वहीं अगर आप हेट्रो को देखोगे तो हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट। होमो का मतलब क्या होता है? होमो का मतलब सेम होता है और हेट्रो का मतलब होता है उसका उल्टा, यानी कि डिफरेंट, ठीक है। एग्जाम्पल में आप ले सकते हो होमोजीनियस में a mixture of alcohol and water, ठीक है। हम यहाँ पे इसको सेपरेट नहीं कर सकते हैं, अल्कोहल को अलग नहीं कर सकते हैं और वाटर को भी अलग हम यहाँ पे नहीं कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हेट्रोजीनियस मिक्सचर में मिक्सचर ऑफ सोडियम क्लोराइड को हम अलग कर सकते हैं और सैंड को भी हम अलग कर सकते हैं, ठीक है। तो आप एग्जाम्पल में भी इस तरीके से यहाँ पे लिख सकते हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे हमारा differentiate between molarity and molality. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं जब ट्वेल्थ बोर्ड का एग्जामिनेशन दे रही थी तो ये क्वेश्चन आया था और हर साल ये क्वेश्चन आता ही आता है। तो डिफरेंस बिटवीन मोलैलिटी और मोलैरिटी क्या होता है, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले मोलैरिटी एक साइड लिख लेंगे और दूसरे साइड मोलैलिटी। डिफरेंस बिटवीन कैसे लिखते हैं मैंने आप लोगों को बहुत सारी वीडियोज़ में बता रखा है, तो उसी तरीके से करिएगा ताकि आपका बोर्ड्स में गलत ना हो। मोलैरिटी का पहला पॉइंट हो जाएगा the number of moles of solute present in per litres of solution known as molarity. Molarity क्या होता है? Number of moles, the, the, the numbers of moles of a solute present in per liter of solution known as molarity. Molality क्या होता है? The number of moles of solute present in 1 kg of solvent. जहाँ आ जाएगा ना 1 kg of solvent तो वो मोलैलिटी हो जाएगा। रिटी में क्या होता है? यहाँ पे देखो आर आई टी वाई है, यहाँ है एल आई टी वाई, तो रिटी वाला जब रहेगा तो हमको ये लिखना होगा, क्या लिखना होगा, the number of moles of solute present in per litre of solution. Molality में हम क्या लिखेंगे, the number of moles of solute present in one K G of solvent. ठीक है, मोलैरिटी में क्या हो जाएगा, molarity depends on the volume, यानी कि जो मोलैरिटी होता है वो वॉल्यूम पर डिपेंड करता है। मोलैलिटी क्या चीज़ पर डिपेंड करता है, मास पर डिपेंड करता है। ठीक है, molarity volume changes with temperature, hence it is temperature dependent. ठीक है, यानी कि मोलैरिटी जो होता है वो टेम्परेचर के ऊपर डिपेंडेंट होता है। ठीक है, अब मोलैलिटी किस चीज़ पे डिपेंड होता है, it depends on the mass which is independent of the temperature. Clear है, मोलैरिटी और मोलैलिटी के बीच में डिफरेंस बिटवीन समझ में आया सबको? ठीक है, अभी यहाँ पे अगला क्वेश्चन हमसे यह पूछा जाएगा, state Henry's law, Le Chatelier principle, Raoult's law, Dalton's law of partial pressure. ये चार जो लॉज हैं, ये प्रिंसिपल हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अपने नोटबुक में लिख लो कि ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा आपके बोर्ड्स में। ठीक है, और आपको ये पढ़ करके जाना भी है। तो सबसे पहले हम समझेंगे हेनरीज लॉ। ठीक है, हेनरीज लॉ क्या होता है, आप सभी ने एनसीईआरटी में पढ़ा भी होगा, मैं बता देती हूँ एक बार फिर से आप लोगों को हेनरीज लॉ क्या होता है। The amount of gas that is dissolved in a liquid is directly proportional to the partial pressure of that gas above liquid when temperature is kept constant, it is denoted with K H. ठीक है, हेनरीज लॉ क्या होता है, the amount of gas that is dissolved in a liquid is directly proportional to the partial pressure of that gas above liquid when temperature is kept constant, constant रहेगा। ठीक है, मैथमेटिकली फॉर्मूला क्या होता है हेनरीज लॉ का, तो ये होता है। ठीक है, मैथमेटिकली फॉर्मूला होता है पी प्रोपोर्शनल सी और P is equals to K H dot C. ठीक है, पी का मतलब हो गया partial pressure of gas in atmosphere above liquid, C का मतलब हो गया concentration of dissolved gas, K H का मतलब हो गया Henry's law constant of gas. अब ली चैटरली प्रिंसिपल देखते हैं, तो ली चैटरली प्रिंसिपल क्या होता है, if an equilibrium is subjected to a change of concentration, pressure और temperature, that equilibrium shift in direction that trends to undo the effect of the change. समझ में आया सबको? नहीं आया है तो एक बार नोट डाउन कर लो, अच्छे से रट लो यार, अभी आप लोगों का बोर्ड्स एग्जामिनेशन आने वाला है, please be serious. Now Raoult's law, Raoult's law क्या होता है, for a solution of a volatile liquid the partial vapour pressure of each component of solution is directly proportional to the mole fraction present in the solution. Raoult's law क्या होता है, for for a solution of a volatile liquid the partial vapour pressure of each component of solution is directly proportional to its mole fraction present in the solution. Clear है सबको, समझ में आया राउल्ट्स लॉ? अभी हम देखेंगे Dalton's law of, uh, partial pressure क्या होता है। तो total pressure exerted by a mixture of gases is equal to sum of partial pressure by each individual gas in the mixture.
ठीक है, डाल्टन्स लॉ क्या होता है? Total pressure exerted by a mixture of gases in equal to sum of partial pressure by each individual gas in the mixture. तो आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दिए हैं from chemistry chapter number two solution. Next video में मैं आपको और भी केमिस्ट्री के, फिजिक्स के, बायोलॉजी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूंगी। ठीक है, ऐसा नहीं है कि मैंने जो बताया है केवल आपको वही पढ़ के जाना है क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है। जो मैंने आप लोगों को नहीं बताया है, जो टॉपिक है आपके बुक में, उसको भी आपको कवर करना है। ठीक है, इंपॉर्टेंट वाले पे आपको ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि वो एग्जामिनेशन में आएगा। और जो मैंने आप लोगों को इंपॉर्टेंट नहीं बताया है तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि एग्जामिनेशन में नहीं आएगा। चांसेस है, अगर आपके बुक में है, आपके टॉपिक में है, आपको टीचर ने बताया है, आपके सीबीएसई में है, तो आपके एग्जामिनेशन में भी आएगा ही आएगा। सो प्रिपरेशन आप अच्छे से करिए, मेहनत से करिए, एक डिसिप्लिन लाइए अपने अंदर। और अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। So thank you so much for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।